यह है टाटा की सस्ती एलेक्ट्रिक कार टियागो ईवी टियागो का यह बीच वाला मोडल है एक्स टी एलार एलार का फूल फूल पूल पूल होता है लोंग रेंज यानि कि मातर अठाउन मिंड में चार्ज और 315 किलो मिटर की लोंग रेंज आज हम इसका डिटेल में रिवी है टन इंडिकेटर मिल जाता है इसके साइड मीरर में एक सुपिचोत्तर पैंसेट आर 14 इंची के टायर साइज में जाते हैं विहल कोर के साथ कुछ इस परकार का लुक मिल जाता है एक प्रोपर हैच बेकार है अगर हम परकार का इसमें आपको लुक देखने को मिल जाता है जो कि काफी बढ़िया है और इसमें आपको कुछ इस प्रकार के टेल लेम देखने को मिल जाते हैं टैन इंडिकेटर के साथ में तियागो इवी की बड़िया सी बेजिंग मिल जाती है 3D और यहां पर आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं अगर आपको इसके बूट को ओपन करना है तो आपको जाना होगा ड्राइवर सीट के राइट साइड में जश्ट नीचे यहां पर आपको एक बटन दिखाई देगा उसको आप ओपन कर सकते हैं और यह आप इसका बूट इस पेस देह सकते हैं अगर आपको इसका चार्जिंग कोईट देखने को मिल जाता है जिसमें आपको जो है दो सोकेट देखने को मिलते हैं एक फास्ट चार्जिंग वाला और एक नॉर्मल वाला यह आप देख सकते हैं दो जो है चार्जिंग पोईट इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं यहां से आप चार्ज कर सकते हैं तो दोस्तों Tiago EV के अंदर हम आ चुके हैं और अंदर का जो इंटीर है काफी मेरे को बढ़िया लगा यहां पर जो है यहां पर बैज है सेम वही डिजाइन यहां पर देगी है ऐसे वाले में तो काफी बढ़िया है जाड़ बटिन यहां पर मिल जाता है और इसमें आपको हैर का जाता है 18ょ आप च्शी है चक्राइब तेक यहां पर बढ़िया है यहां पर बिच है इसलिए लिगाणे पार डिया है उसकी विच से स्विच्छ करेंगे यहां से ओपन हो जाता है और आप कुछ रखना चाहें तो इजी लिए आप रख सकते हैं डेसबोर्ड में कप्याचा इस पेस्पेस दिया गया है इस्टेरिंग आप देख सकते हैं इसमें आपको जो है इस्टेरिंग माउंटेड ओडियो कंट्रोल मिल राइड साइड में आप यहां पर देखेंगे तो चारू पावर विंडोस के कंट्रोल मिल जाते हैं अंदर से साइड मीरर को आप एड़जस्ट कर सकते हैं और यह इसमें आपको जहें कुछ इस परकार की की मिलती है जिसमें एक रिमोंड और एक नॉर्मल वाली की इसमें देखने को मिल जाती है और यह आप देख सकते हैं काफी ज्यादा बढ़िया है इसमें आपको स्पीडो मेटर मिल जाता है कुछ इस परकार का यह आप देख सकते हैं पूरा आराम से पढ़ सकते हैं ड्राइव रिजन यहां पर जो है इसकी बैटरी हेल्थ बताएगा अभी पर आपको रीयर मिल जाता है यहां पर आपको सब्सक्राइब ऑर दूसरा तате ब्रेट. आप करें देख सकते हैं और ये आप इसकी पेबरिक काफि बड़िया है और ये जो डेtail इसमें आपको बल्यूट लेगा है और इसमें पुछ गलर का डिजाइन दिया गया और और बuur बतेरे सकते हैं और जो यहां बड़ी है वाइट क्रीम का जो डिजाइन दिये गए है काफी मस्त लग रहा है जहां पैट्रोल और डीजल गाड़ियों में इंजन आता है वहीं बॉनेट के नीचे ही इसका पाउर सप्लाई याने की इसकी बैटरी और मोटर आएगी तो इसमें भी भी 12.2 kWh की बैटरी मिलती है वहीं अभी मोडल है लोंग रेंज वाला इसमें आपको 24 kWh की बैटरी देखने को मिल जाती है MR model 6.2 second में 0-60 speed पकड़ लेती है वहीं LR model में जो यह अभी model है उसमें 5.7 second में 0-60 speed पकड़ लेती है इसमें आपको 3 charger option मिलते हैं एक 15 ampere का plug point होता है जो कि नॉर्मल वाल में लगा सकते हैं वो 8.7 गंटे में full charge कर देता है 10 से लेकर 100% तक का इसके अलाओ इसमें आपको एक AC fast charger मिलता है 7.2 kilowatt का जो कि 3.6 गंटे में पूरा charge कर देता है 10 से 100% तक का इसके लाओ एक इसमें fast charger भी देखने को मिलता है जिसको हम DC charger बोलते हैं वो मातर अठाउन मिन्ट में 10 से 80% तक का charge कर देता है तो वो आप अपने हिसाब से लेकर देख सकते हैं इसमें आपको battery pack और motor की 8 साल की warranty मिलती है 1,60,000 km तक वहीं गाड़ी की अगर हम warranty की बात करें तो तीन साल की warranty मिलती है 1,25,000 km तक तो यह काफी बड़ी है आप बिल्कुल peace of mind हो सकते हैं गाड़ी के अगर हम dimension की बात करें तो 379 mm इसकी लंबाई आती है 1617 mm चोड़ाई और 1536 mm इसकी height आती है 1200 mm का wheel basis में आपको देखने को मिल जाता है और 5.1 मेटर का छोटा turning radius circle मिल जात है कि आप सीटी वगेरा में इसको आराम से घुमा सकते हैं मोड सकते हैं टाटा ट्यागो इवी की प्राइज की बात करें तो इसके बेस मोडल सरुवात हो जाती है आट लाग 99,000 से लेकिन यह लोंग रेंज वाला मोडल है यानि कि 315 किलोमेटर की रेंज वाला मोडल है इसकी ओन रोड कीमत हो जाती है 10,40,000 रुपे नेट प्राइज अब अगर हम इसके फाइनेंस के बात करें तो 100 रूम कीमत का 85,90 परशेंट तक फाइनस हो जाता है तो लगबग 90 परशेंट निकालते हैं तो 9,26,100 रुपे का लोन होता है तो आपको डाउन पेवन देना होगा अगर आप चाहते हैं साट महिने की किस्त बनाना यानि की 5 साल के लिए तो फिर 19,455 रुपे के साथ किस्ते बनेंगी और 2,4,890 रुपे का इंट्रेस्ट प्रे करना होगा अगर आप डाउन पेवेंट ज्यादा देना चाहते हैं आप चाहते हैं कि मैं 3,40 का उपर व अगर आपके पास इंकम प्रूफ है तो आट असी नो के करीब भी आपकी रेट ऑप इंट्रेस्ट लग सकती है तो अगर आप एक बजट में इलेक्ट्रिक कार करिदना चाहते हैं तो टाटा टिया वो एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है एक बार चाल्ज करने के बाद तीन सो किलोमेटर की कंपनी रेंज बता रही है तो हम लगबग तीन सो या फिर दो सो नब्रत मार्ण के ही चलते हैं अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे जो प्लीज लाइक कमेंट शेर जरूर करें जिससे में क्या है कि एक फाइनेस पे प्रोपर वीडियो लेकर आने वाला हूं जिससे आपको फता चाहिए कि गवर्नमेंट में प्राइवेट में चाहिए पूरी जानकरे देंगे